हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे Trigonometry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, if sine theta is equal to three upon four, prove that under root of cosecant square theta minus cot square theta upon secant square theta minus one is equal to root seven upon three. ठीक है, तो कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले देखो गिवन क्या है हमारे पास। गिवन है हमारे पास sine theta is equal to three upon four. कौन सा फार्मूला यहाँ पर यूज करेंगे? पंडित भद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। ठीक है, ये चीज बताई थी आपको। यहाँ पर क्या आएगा? साइन, कॉस और टैन। देखो साइन को हम कैसे लिखते हैं? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो सबसे पहले तो हम फिगर बनाएँगे, और Trigonometry कहाँ पर यूज होती है? राइट एंगल ट्राइंगल पर। ठीक है, ए बी और सी। तो perpendicular upon hypotenuse, angle B क्या है? 90 डिग्री का, राइट एंगल ट्राइंगल। तो परपेंडिकुलर कितना है? 3। ये वाली चीज कितनी होगी? 3। हाइपोटेनस कितना है? 4। और मैंने कहा था sine theta three upon four, मतलब एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, 3 का मल्टीपल है, तो थ्री एक्स, और यहाँ पर कितना आएगा? Four x. कौन सी थ्योरम यूज करेंगे यहाँ पर? राइट एंगल ट्राइंगल फाइंड करने के लिए, बेस फाइंड करने के लिए पाइथागोरस थ्योरम। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है? देखो, by using, by using Pythagoras theorem, hypotenuse का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। हाइपोटेनस कितना है यहाँ पर? ए सी का square is equal to perpendicular B C का square plus base A B का स्क्वायर। वैल्यूज पुट कर देंगे, ए सी तो फोर एक्स का square is equal to B C three x का square plus A B. A B हमें फाइंड करना है, तो 4 का स्क्वायर कितना आता है? सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, 3 का स्क्वायर 9। इस चीज को मैं यहाँ पर ले आऊँगी, माइनस का नाइन एक्स स्क्वायर बन जाएगा, is equal to A B का स्क्वायर। 16 से 9 लेस करते हैं सेवन एक्स स्क्वायर, ये चीज आएगी हमारे पास is equal to A B का स्क्वायर। ठीक है, तो ए बी की वैल्यू कितनी आएगी? अंडर रूट सेवन एक्स, ये चीज आएगी हमारे पास। बेस कितना आया? अंडर रूट सेवन एक्स। अब ये वाली वैल्यू हम यहाँ पर फाइंड कर देंगे। अब देखो यहाँ पर आपकी मर्जी है, या तो आप कॉसिकेंट की वैल्यू निकालो, कॉट की वैल्यू निकालो, फिर सीकेंट की वैल्यू निकालो और यहाँ पर पुट करो। देन इस चीज को इक्वल टू प्रूव करना है रूट सेवन अपॉन थ्री। आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, कॉसिकेंट किसका अपोजिट होता है हमारे पास? देखो साइन का, साइन का अपोजिट होता है कॉसिकेंट, कॉस का अपोजिट होता है सीकेंट।
और टेन का अपोजिट होता है कॉट। तो इंडिविजुअल आप वैल्यूज निकाल लोगे, फिर आप यहाँ पर पुट करोगे, या फिर आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। देखो डायरेक्ट कैसे करोगे, क्या दिया था आपके पास, cosecant square theta minus cot square theta upon में क्या था हमारे पास, secant square theta minus one is equal to, prove करना था हमें रूट सेवन अपॉन थ्री के। तो देखो हमारे पास प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी क्या है हमारे पास, cosecant square theta minus cot square theta is equal to one, ये प्रॉपर्टी है, ठीक है। सेम इसी तरह secant square theta minus one is equal to tan square theta, ये भी क्या है हमारे पास प्रॉपर्टी, आइडेंटिटी है ये, ठीक है। तो आप डायरेक्ट ये भी यूज कर सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड हम क्या पुट कर लेंगे, देखो अंडर रूट में cosecant square theta minus cot square theta, इसकी जगह हम वन पुट करेंगे, divided by secant square theta minus one, तो यहाँ पर हम पुट कर सकते हैं देखो टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब वैल्यूज पुट कर देंगे तो वन आएगा अपॉन टेन स्क्वायर थीटा, तो टेन की वैल्यू हमें फाइंड करनी पड़ेगी। टेन की वैल्यू कितनी आएगी, देखो tan theta is equal to tan कितना होता है हमारे पास, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो यहाँ पर परपेंडिकुलर कितना है थ्री एक्स और बेस कितना है रूट सेवन एक्स, एक्स से x cancel, seven upon root three, ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, ठीक है। या फिर एक्स भी लिख सकते हो। तो कितनी आएगी टेन की value, three upon root seven, ये चीज आई हमारे पास three x upon root seven x whole square. तो ये कितना बन जाएगा हमारे पास, under root root seven x whole square ऊपर जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आएगा, एक्स स्क्वायर और root seven into root seven, seven बन जाता है, अपॉन थ्री का square nine x square, x square से एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, कैंसल आउट, रिमेनिंग पोर्शन कितना रहा हमारे पास, under root seven upon nine, और रूट सेवन तो परफेक्ट स्क्वायर है नहीं किसी का, तो under root seven upon under root nine, under root nine three का स्क्वायर है, ठीक है, तो थ्री आ जाएगा। यही चीज हमें देखो प्रूव करनी थी, रूट सेवन अपॉन थ्री, ठीक है। तो लास्ट में क्या लिखेंगे, therefore under root of cosecant square theta minus cot square theta upon secant square theta minus one is equal to root seven upon three, ठीक है। Left hand side is equal to right hand side, hence proved. तो ये चीज हमने प्रूव कर ली, ठीक है students. Question number two is a rhombus of side 20 centimeter has two angles of 60 degree each. Find the length of the diagonal. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, रोहम्बस की फिगर प्लॉट करेंगे, ठीक है। रोहम्बस में क्या होता है, फोर साइड्स इसकी इक्वल्स होती हैं एंड डायगोनल्स क्या होते हैं, डिफरेंट, ठीक है। तो ये मैंने फिगर बना ली।
नाम दे देंगे ए बी सी और डी, जहां पर ये पॉइंट्स मीट कर रहे हैं ओ, ठीक है, पॉइंट ओ नेम दे दिया। अब यहाँ पर ये चीज क्या है, 90 डिग्री, ये चीज भी क्या है, 90 डिग्री। यहाँ पर एंगल कितने डिग्री के होंगे, 90 डिग्री के, ठीक है। ये चीज 90 डिग्री, 90, 90 और 90। तो देखो a rhombus of side 20 centimetre has two angles of 60 degree each. तो यहाँ पर एक एंगल कितने डिग्री का बनेगा, 30 डिग्री का, ठीक है। सपोज करो ये 30 डिग्री का है और ये चीज भी, ये भी कितने डिग्री का है, 30 डिग्री का, ठीक है। और ये वाली साइड कितने डिग्री है, कितने सेंटीमीटर है, 20 सेंटीमीटर। हमें डायगोनल फाइंड करना है, find the length of the diagonals. तो ए डी ये चीज फाइंड करनी है और बी सी ये वाली लेंथ हमें फाइंड करनी है यहाँ पर। तो सबसे पहले हम ये वाले ट्रायंगल लेते हैं। In triangle A O C, A O C, इस वाले ट्रायंगल में गिवन क्या है, देखो हमारे पास गिवन है A C is equal to 20 centimetre और थीटा कितना है हमारे पास, थीटा है हमारे पास 30 डिग्री, ठीक है। तो क्या यूज करेंगे, हमें कौन सी हाइट फाइंड करनी है, ए ओ, ये वाली चीज हमें यहाँ पे फाइंड करनी है। तो क्या लिखेंगे, देखो इन ट्रायंगल ए ओ सी क्या आएगा हमारे पास, साइन थीटा कैसे निकालते हैं, देखो पंडित भद्री प्रसाद हर हर बोले। तो यहाँ पर साइन परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस ये चीज होती है, ठीक है। तो साइन यहाँ पर क्या आएगा, sine theta is equal to, ये चीज हमें क्या करनी है, फाइंड करनी है, is equal to perpendicular, perpendicular कितना है, ए ओ अपॉन हाइपोटेनस, हाइपोटेनस है हमारे पास ए सी, साइन थीटा और थीटा की वैल्यू कितनी है 30 degree, is equal to A O, A O हमें फाइंड करना है, ए सी गिवन है हमारे पास 20 सेंटीमीटर, साइन 30 की वैल्यू कितनी होती है वन अपॉन टू, तो one upon two is equal to A upon twenty. क्या करेंगे यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई, तो कितना आ जाएगा 20 is equal to two A O, तो ए ओ की वैल्यू कितनी आएगी ट्वेंटी अपॉन टू, टू से डिवाइड करेंगे टू टेन जा twenty, therefore A O is equal to ten centimetre. A O की वैल्यू कितनी आई 10 सेंटीमीटर। हमें फाइंड क्या करना है ए डी, तो ए डी क्या होता है हमारे पास, A D is equal to twice of A O, value put कर देंगे टू इंटू टेन, तो कितना आएगा A D is equal to 20 centimetre. ये चीज भी कितनी आई हमारे पास 20 सेंटीमीटर, ठीक है। नेक्स्ट इसी तरह हम क्या करेंगे, नेक्स्ट फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास क्या आएगा, देखो यहाँ पर इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल में अब ये वाली चीज हमारे पास कितनी आई 10, ठीक है, ये चीज हमारे पास टेन आई। और एंगल कितना है हमारे पास, थर्टी डिग्री का। ये वाला एंगल भी कितने का है, थर्टी डिग्री का। तो क्या लिखेंगे, cos thirty degree, cos theta is equal to cos हम कैसे फाइंड करते हैं, बेस अपॉन हाइपोटेनस, ये चीज होती है हमारे पास। तो बेस कितना आएगा, ओ सी अपॉन, अपॉन कितना आएगा, ये चीज हमारे पास क्या है, गिवन है ये वाली चीज, ठीक है। तो ओ सी अपॉन में कितना आएगा हमारे पास, ए सी, ये चीज आएगी। तो कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री अपॉन टू, और ओ सी, ओ सी हमें फाइंड करना है, then ए सी, ए सी की वैल्यू है हमारे पास ट्वेंटी। अगेन क्या करेंगे यहाँ पर भी क्रॉस मल्टीप्लाई, तो कितना आएगा, twenty root three is equal to two O C. तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, O C is equal to twenty root three upon two, two से डिवाइड करेंगे टू टेन जा ट्वेंटी, तो टेन रूट थ्री किसकी वैल्यू आई, ओ सी की, टू रूट थ्री, ठीक है। सेम यही ट्रायंगल ली हमने, पहले हमने क्या किया, ये वाली साइड फाइंड की, अब हमें ओ सी ये साइड फाइंड करनी है, ठीक है। तो ओ सी की वैल्यू ये चीज आ गई। अब देखो ओ सी ये है, हमें फाइंड क्या करना था, बी सी, तो बी सी क्या आएगा हमारे पास, therefore B C is equal to twice of O C, ये चीज आएगी हमारे पास। बी सी क्या होगा, ट्वाइस ऑफ ओ सी, तो B C is equal to two into value put करेंगे, ओ सी सॉरी यहाँ पे टेन रूट थ्री आया था, तो कितना होगा ten root three, ten into two twenty, twenty root three, therefore B C is equal to twenty root three centimetre, ठीक है। और ए डी की वैल्यू कितनी आई, ट्वेंटी सेंटीमीटर। ए डी ये वाली लेंथ आई हमारे पास ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है, ये कंप्लीट, और बी सी ये वाली कंप्लीट आई हमारे पास ट्वेंटी रूट थ्री, ठीक है। तो ये आपके पास आंसर आ गया। Question number third is, if sin theta plus cos theta is equal to P and secant theta plus cosecant theta is equal to Q, then prove that Q bracket में p square minus one into is equal to two P. तो सबसे पहले हम देखेंगे गिवन क्या है हमारे पास, गिवन लिखेंगे। गिवन क्या चीज है, sin theta plus cos theta is equal to P, ठीक है। Then secant theta plus cosecant theta is equal to Q, ये चीज हमारे पास गिवन है और हमें प्रूव क्या करना है, Q, Q P square minus one is equal to two P, ये चीज हमें प्रूव करनी है। तो पहले हम लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड क्या है हमारे पास, Q और ब्रैकेट में P square minus one, values put कर लेंगे। Q की वैल्यू कितनी है हमारे पास, Q की वैल्यू है secant theta plus cosecant theta, ठीक है। तो Q की जगह वैल्यू पुट कर देंगे secant theta plus cosecant theta, ये चीज पुट कर दी। नेक्स्ट ब्रैकेट में आएगा पी स्क्वायर और पी की वैल्यू कितनी है, sine theta plus cos theta. तो क्या लिखेंगे हम, sine theta plus cos theta whole square, ये चीज आएगा पी का square minus one as it is लिखेंगे। अब इसको सीकेंट थीटा, सीकेंट थीटा को हम कैसे लिख सकते हैं, देखो सीकेंट हमारे पास अपोजिट होता है किसका, सीकेंट थीटा अपोजिट होता है हमारे पास वन अपॉन कॉस थीटा का। ठीक है, जब हमने Trigonometry चैप्टर किया था तब आपको बताई थी ये रेशियोज। तो सीकेंट थीटा को हम लिख सकते हैं, देखो one upon cos theta plus cosecant theta. तो कॉसिकेंट थीटा किसका अपोजिट होता है, कॉसिकेंट अपोजिट होता है साइन का, तो वन अपॉन साइन थीटा, ये चीज लिख सकते हैं हम इसको। तो क्या लिखेंगे, one upon sine theta bracket sine theta plus cos theta whole square. तो किस चीज का फॉर्मूला बन रहा है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B. तो क्या लिखेंगे हम, sine square theta plus cos square theta plus two A B. तो two sine theta cos theta ये चीज आएगी, minus one as it is आएगा ब्रैकेट क्लोज। अब नेक्स्ट कॉस थीटा और साइन थीटा, इसका हम क्या ले लेंगे, एलसीएम। तो जब हम एलसीएम लेंगे, एलसीएम आएगा cos theta sine theta, cos theta से कॉस थीटा कैंसिल हो जाएगा, sine theta into one sine theta plus sine theta से साइन थीटा कैंसिल, क्या रहा रिमेनिंग, कॉस थीटा। तो cos theta into one cos theta, bracket में sine square theta plus cos square theta कितना आता है हमारे पास, वन, प्रॉपर्टी है हमारे पास, sine square theta plus cos square theta is equal to one, तो ये चीज वन बन जाएगी, plus two sine theta cos theta as it is आएगा, minus one as it is लिखेंगे। ठीक है, अब यहां पर क्या आया हमारे पास, sine theta plus cos theta upon में cos theta plus sine theta bracket plus one minus one cancel out हो जाएगा, रिमेनिंग आया two sine theta cos theta, ये चीज आई हमारे पास। ठीक है, तो यहां पर देखो, यहां पर प्लस नहीं तो sorry cos theta sine theta ये चीज है, ठीक है, प्लस नहीं है। तो देखो sine theta plus cos theta upon में cos theta plus cos theta sine theta है, तो कॉस थीटा साइन थीटा और यहाँ पर two sine theta cos theta, तो ये चीज इसके साथ क्या हो जाएगी, कैंसिल आउट, और रिमेनिंग पोर्शन क्या रहा, sine theta plus cos theta into two, तो टू मैंने पहले लिख लिया टू। ठीक है, तो टू को एज इट इज लिखेंगे, sine theta plus cos theta, ये किसकी वैल्यू थी हमारे पास, गिवन था, sine theta plus cos theta is equal to P. ठीक है, तो टू पी, ये चीज हमारे पास क्या हो गई, prove. Left hand side is equal to right hand side, therefore left hand side is equal to right hand side, hence proved.
ठीक है, प्रूव कर लिया हमने। क्या चीज प्रूव की? Q P square minus one is equal to two P. तो इस तरह से आप क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। Question number four is prove that sine theta minus cos theta upon sine theta plus cos theta plus sine theta plus cos theta divided by sine theta minus cos theta is equal to two upon two sine square theta minus one. Left hand side is equal to right hand side हमें प्रूव करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे। ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड क्या है हमारे पास, sine theta minus cos theta upon sine theta plus cos theta plus sine theta plus cos theta upon sine theta minus cos theta, ये चीज है। ठीक है, अब क्या करेंगे हम, एलसीएम लेंगे। तो एलसीएम कितना आएगा हमारे पास, एलसीएम आएगा sine theta plus cos theta into sine theta minus cos theta. ठीक है, अब देखो sine theta plus cos theta के साथ sine theta plus cos theta क्या हो जाता है, कैंसल आउट। रिमेनिंग क्या रहा हमारे पास, sine theta minus cos theta. तो इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे हम sine theta minus cos theta को। तो क्या लिख सकते हैं हम इसको, इसको हम लिख सकते हैं sine theta minus cos theta whole square plus as it is आएगा। Again sine theta minus cos theta के साथ sine theta minus cos theta cancel out हो जाएगा। रिमेनिंग क्या आएगा हमारे पास, sine theta plus cos theta, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे sine theta plus cos theta के साथ। ठीक है, न्यूमरेटर एंड इसको, तो क्या लिख सकते हैं, sine theta plus cos theta whole square. ठीक है, अब देखो यहाँ पर हम आइडेंटिटी यूज करेंगे। आइडेंटिटी कौन से यूज करेंगे, न्यूमरेटर में sine theta minus cos theta whole square. तो कौन सी आइडेंटिटी बन रही है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। क्या फॉर्मूला होता है, A square plus B square minus two A B. A की वैल्यू साइन थीटा है, तो क्या लिखेंगे, साइन स्क्वायर थीटा, ब्रैकेट में लिख लो sine square theta plus cos square theta minus two A B. तो क्या लिखेंगे, two sine theta cos theta plus as it is आएगा। Next sine theta plus cos theta whole square, again A plus B की प्रॉपर्टी, तो क्या लिखेंगे, sine square theta plus cos square theta plus two sine theta cos theta, ये चीज आएगा हमारे पास। अपॉन में क्या आएगा, sine theta plus cos theta and sine theta minus cos theta. ठीक है, तो ये किस चीज का फॉर्मूला बन रहा है, A plus B into A minus B. क्या आइडेंटिटी होती है, A square minus B square. तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, sine square theta minus cos square theta.
ठीक है, ये चीज लिख सकते हैं। अब देखो sine square theta plus cos square theta identity है, कितना बनता है हमारे पास? One minus two sine theta cos theta as it is लिखेंगे, प्लस एज इट इज आएगा, then sine square theta plus cos square theta again one बनता है, plus two sine theta cos theta upon sine square theta minus cos square theta, ये चीज आएगी हमारे पास। अब देखो यहाँ पर प्लस का वन है, यहाँ भी प्लस का वन है, तो कितना बन जाएगा? Two minus two sine theta cos theta और प्लस का two sine theta cos theta आपस में क्या हो जाएगा? कैंसल आउट। तो टू अपॉन में कितना आया हमारे पास? Sine square theta minus cos square theta, ये चीज आई। अब देखो हमें राइट हैंड साइड क्या प्रूव करना था? Two upon two sine square theta minus one. ठीक है, तो हम आगे भी इसको सॉल्व करेंगे। कैसे? Two upon sine square theta as it is लिखेंगे। अब देखो हमारे पास प्रॉपर्टी होती है sine square theta plus cos square theta equal to one. तो यहाँ से हमारे पास कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Cos square theta is equal to one minus sine square theta. ठीक है, तो माइनस एज इट इज लिखेंगे, देन कॉस स्क्वायर थीटा की जगह हम क्या पुट करेंगे? One minus sine square theta. ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं इसको। अब क्या करेंगे, ब्रैकेट्स ओपन करेंगे तो कितना आएगा? Two upon sine square theta minus one और माइनस माइनस क्या बन जाएगा? प्लस साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है, तो two upon sine square theta sine square theta add कर लेंगे, कितना बन जाएगा? Two sine square theta minus one. और यही चीज हमें प्रूव करनी थी। देखो two upon two sine square theta minus one, तो ये चीज क्या होगी हमारे पास? प्रूव। तो क्या लिखेंगे? Therefore left hand side is equal to right hand side, hence proved. ये चीज हमने प्रूव कर ली। ठीक है students. Question number five is if tan A is equal to n tan B and sin A is equal to m sin B, prove that cos square A is equal to m square minus 1 upon n square minus 1. तो इस क्वेश्चन को कैसे करोगे? देखो गिवन क्या है हमारे पास, tan A is equal to n tan B, ये चीज गिवन है हमारे पास। ठीक है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? देखो इसको हम लिख सकते हैं n tan B is equal to tan A, ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, tan B is equal to n कहाँ पर चला जाएगा, डिनोमिनेटर में क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ पर बन जाएगा one upon n tan A.
ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं इसको। अब देखो टेन किसका अपोजिट होता है? कॉट का। टेन को हम क्या लिख सकते हैं? वन अपॉन कॉट। तो यहाँ पर क्या लिख लेंगे हम? One upon cot B is equal to tan A upon N, ये चीज आएगी। अब यहाँ पर भी हम क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई, तो कितना आएगा? एन के साथ वन को मल्टीप्लाई करेंगे, एन वन जाएगा। ठीक है, टेन ए और कॉट बी, तो टेन ए को इसके अपॉन में ले आएँगे, tan A is equal to cot B. ठीक है, इस चीज को ध्यान में रखना, ये वाला स्टेप। ठीक है, N upon tan A is equal to cot B, ये चीज आई हमारे पास। अब नेक्स्ट क्या गिवन था? Sine A is equal to M sine B, ये चीज भी हमारे पास क्या है? गिवन। क्या चीज गिवन है? Sine A is equal to M sine B. तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं? देखो, M sine B is equal to sine A, ऐसे लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास साइन बी कितना आ जाएगा? Sine B is equal to M multiply हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई तो डिवाइड में जाएगा, one upon M sine A, ये चीज आएगी। ठीक है, अब साइन किसका अपोजिट होता है? देखो साइन का अपोजिट होता है हमारे पास वन अपॉन कॉसिकेंट। ठीक है, और ये चीज हम क्यों बना रहे हैं? क्योंकि हमें, हमारे पास आइडेंटिटी होती है cosecant square theta minus cot square theta equal to one. तो क्या लिख सकते हैं हम इसको भी देखो, one upon cosecant B is equal to sine A upon M. यहाँ पर भी हम क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई, और क्रॉस मल्टीप्लाई करके क्या आ जाएगा हमारे पास? देखो ये चीज यहाँ पर जाएगी, ये चीज यहाँ पर, तो ये बन जाएगा M upon sine A is equal to cosecant B से मल्टीप्लाई करेंगे तो cosecant B, M upon sine A is equal to cosecant B, ये चीज आ गई। कॉसिकेंट बी की वैल्यू भी आ गई और कॉट बी की। ठीक है, ये चीज आई हमारे पास। अब आइडेंटिटी क्या होती है? देखो कॉसिकेंट स्क्वायर थीटा तो कॉसिकेंट स्क्वायर बी, एंगल हम बी ले सकते हैं, minus cot square B is equal to one. ये चीज क्या है? आइडेंटिटी है हमारे पास। तो यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देंगे, कॉसिकेंट स्क्वायर बी, कॉसिकेंट की वैल्यू कितनी आई? एम अपॉन साइन ए। तो क्या लिख सकते हैं हम इसको? देखो M square upon sine square A, ये चीज लिख सकते हैं, माइनस कॉट स्क्वायर बी, तो कॉट की वैल्यू कितनी है? एन अपॉन टेन ए। तो क्या लिख लेंगे? एन स्क्वायर अपॉन में आएगा tan square A is equal to one. अब देखो टेन किसका अपोजिट होता है? टेन कॉट का अपोजिट होता है, लेकिन टेन को हम क्या लिख सकते हैं? टेन को हम लिख सकते हैं साइन अपॉन कॉस, ये चीज लिख सकते हैं। तो जब टेन की जगह मैं sine square A upon cos square A लिखूँगी तो कॉस कहाँ चला जाएगा?
डिनोमिनेटर में, ठीक है। न्यूमिनेटर में क्या आएगा? साइन। तो क्या लिख सकते हैं हम इसको? M square upon sine square A minus cos square A upon sine square A. यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होंगे आप लोग, टेन को मैंने कन्वर्ट किया साइन अपॉन कॉस में, तो कॉस कहाँ चला जाएगा? न्यूमिनेटर में, डिनोमिनेटर में क्या आएगा? साइन, ठीक है। ये चीज आएगी इज इक्वल टू वन। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे? एलसीएम लेंगे साइन स्क्वायर ए और साइन स्क्वायर ए का, तो एलसीएम कितना आएगा? साइन स्क्वायर ए ही आएगा। साइन स्क्वायर ए से साइन स्क्वायर ए कैंसिल, कितना आया हमारे पास? एम स्क्वायर माइनस इस चीज के साथ ये चीज कैंसिल आउट, कितना आया हमारे पास? यहाँ पर एन भी है तो n square cos square A, तो कितना आएगा? N square cos square A is equal to one. Again यहाँ पर हम क्या कर लेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके कितना आएगा हमारे पास? Sine square A is equal to M square minus N square cos square A, ये चीज आ गई, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, देखो इज इक्वल टू वन भी है तो वन ऐसे ही आएगा। Sine square A, sine square A property क्या होती है हमारे पास, देखो sine square theta plus cos square theta equal to one. तो साइन स्क्वायर थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, देखो cos square theta, sine square theta आ जाएगा one minus cos square theta, ये चीज आ जाएगी। साइन स्क्वायर थीटा की जगह हम क्या लिख सकते हैं, one minus cos square theta, ठीक है। तो क्या लिखेंगे हम, one minus cos square theta is equal to M square minus N square cos square A, और यहाँ पर थीटा की जगह क्या होगा, ए, ठीक है। अब यहाँ पर कितना आ जाएगा, one minus cos square A minus N square cos square A को लेफ्ट हैंड साइड लेकर आएंगे, प्लस का बन जाएगा N square cos square A is equal to M square, ठीक है। ये चीज एज इट इज रहेगी, प्लस का वन है, इसको हम वहां पर लेके जाएंगे, देखो इस चीज को यहाँ पर लेके, यहाँ पर क्या आया देखो हमारे पास one minus cos square A plus N square cos square A is equal to M square. तो वन को हम क्या करेंगे, राइट हैंड साइड लेकर चले जाएंगे, ठीक है। और इस चीज को हम क्या करेंगे, देखो एन स्क्वायर को मैंने पहले लिख लिया, N square cos square A minus cos square A, इस चीज को एज इट इज लिखा, is equal to M square, plus one को राइट हैंड साइड लेकर जाएंगे, माइनस का वन बन जाएगा। अब यहाँ पर देखो कॉस स्क्वायर ए यहाँ भी है, कॉस स्क्वायर ए यहाँ पर भी है, तो हम क्या करेंगे, कॉस स्क्वायर ए कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट में कितना आएगा, एन स्क्वायर माइनस वन, ये चीज हमारे पास कॉमन आ गई, is equal to M square minus one.
अब देखो हमें प्रूव क्या करना था, cos square A is equal to m square minus one upon n square minus one. तो एन स्क्वायर माइनस वन से हम क्या कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो कितना आ जाएगा देखो, cos square A is equal to m square minus one upon n square minus one. और यही चीज हमें प्रूव भी करनी थी, ठीक है। तो ये चीज हमारे पास प्रूव होगी, ठीक है। लास्ट में क्या लिखोगे, हेंस प्रूव्ड। तो इस तरह से आप ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करोगे। Thank you students.